फ्रेंड्स, वैसे तो कढ़ी बहुत तरीके की बनाई और खाई जाती है, लेकिन छत्तीसगढ़ में एक कढ़ी बहुत फेमस है जिसे सलगा बड़ी कढ़ी के नाम से जाना जाता है और ये उड़द दाल और दही से बनाई जाती है। तो अगर कढ़ी का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ गया हो तो चलिए जान लेते हैं इसे बनाने की विधि। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इसके लिए लिया है मैंने छाछ, दही को मैंने पानी डाल के अच्छे से फेंट लिया था। तो ये मैंने छाछ ले ली है एक तपेली में और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन और बेसन को अच्छे से घोल लेना है, इसमें गुठलियाँ नहीं रहे, लम्स नहीं रहे, ऐसे इसे घोल लेना है। तो ये बेसन को मैंने अच्छे से घोल लिया है और देखिए घुल गया है बेसन इसमें। और अब मैंने कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है। यहाँ आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने डाल दी है सरसों थोड़ी सी, बीच में से कटी हुई दो हरी मिर्ची डाल दी है। और मेरे पास ग्रीन कड़ी पत्ते जब नहीं रहते और ये रेसिपी कोई ऐसी बनानी रहती जिसमें कड़ी पत्ते डालने हैं तो सूखे का यूज़ कर लेती हूँ, सूखे कड़ी पत्ते का। अभी ये जो बेसन का छाछ का घोल बना के रखा था उसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी हींग मैंने डाल दी। अभी हरी मिर्ची और ये करी पत्ते अच्छे से तड़क चुके हैं तो इसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई प्याज और ये डाल रही हूँ मैं बारीक कटे हुए टमाटर जिनके बीज मैंने निकाल दिए थे। इन्हें थोड़े भून लेना है इसमें तेल में। तो ये भी टमाटर और प्याज हमारे अच्छे से हो चुके हैं। अब जो बेसन का हमने घोल बना के रखा था ना, वो इसमें डाल देना है कढ़ी का। तो मैंने ये डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ। अगर मेंबर ज़्यादा है तो आप ज़्यादा कढ़ी बनाइएगा, हम दो ही हैं माँ और बेटे घर में, तो थोड़ा-थोड़ा ही चीज़ बनाती हूँ मैं। और ये मैंने इसमें डाल दिया है और इसे रख देंगे हम उबलने के लिए, छोड़ देंगे। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। तो एकदम लो फ्लेम पे रखना है क्योंकि आगे का प्रोसीजर जो हम करेंगे टाइम लगेगा। तो ये मैंने उड़द दाल ले ली एक कटोरी, इसे मैंने दो तीन पानी से धो के और तीन घंटे गलने के लिए रख दिया था। अभी इनका पानी सब निकाल के और एक मिक्सी के जार में ये उड़द दाल पूरी मैं डाल रही हूँ इसमें। और इसे हमें पीसना है तो पीसने से पहले हम इसमें थोड़े से वेजिटेबल्स और ये डाल देंगे। तो मैंने चार कली लहसुन की, चार छोटी वाली हरी मिर्च डाल दी है तीखी वाली, और आधी प्याज डाल दी है रफली कट करके मैंने इसमें। थोड़ी सी मैं इसमें सौंफ डाल रही हूँ और ये अजवाइन डाल रही हूँ। उड़द दाल है तो अजवाइन डाल दीजिएगा। और हींग भी मैंने थोड़ी सी इसमें डाल दी, दो पिंच। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे और इसे हम पीस लेंगे। तो पानी की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, पानी इसमें डालना भी नहीं है, फ़िलहाल हमें पीसना है तो। तो थोड़ा सा दरदरा रहे ऐसा ही इसे पीसना है, एकदम बारीक भी नहीं करना है। तो ये पीस गया है और एक बर्तन में मैं इसे निकाल रही हूँ। उड़द दाल बहुत चिकटी रहती है तो <laughs> मिक्सी के जार से वो निकलने में ही मुश्किल हो रही है।
तो ये मैंने निकाल ली है। अभी ये चम्मच से मैं चम्मच को हटा दूँगी और इसमें मैं डालूँगी कड़ी पत्ते। तो मेरे पास सूखे वाले ही थे, गीले वाले नहीं थे, तो यही मैंने तोड़ के डाल दिए हैं। पीसते टाइम इसमें मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया था, तो आप ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा उसका स्वाद आता है। और ये वड़े ऐसे हमको छोटे छोटे वड़े डालने हैं। तो ये मैंने रेडी कर लिया है। अभी कढ़ी देख लेते हैं। तो देखिए इसे पाँच मिनट हो गया है, थोड़ी कढ़ी भी कम हो गई है और अच्छे से उबल भी गई है। तो अभी पानी में थोड़ा सा हाँ थोड़ा सा पानी लेंगे, उसमें हाथ डुबो डुबो के, और हम ये वड़े इसमें से उड़द की दाल के वड़े कच्चे ही मैं इसमें डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स इसका यही एक तरीका है इसके स्वाद का कि इसमें कच्चे वड़े ही डाले जाते हैं तो बहुत टेस्टी लगते हैं। आप चाहे तो फ्राई करके भी डाल सकते हैं। तो मैंने फ्राई करके भी डाले हैं, आगे मैं आपको फ्राई करके भी बताऊंगी। तो ये वड़े मैंने डाल दिए, उसमें थोड़े से थोड़ा सा मैंने ये बचा लिया था बैटर, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ तेल में। तो छोटे छोटे वड़े ही डाल रही हूँ, आपको जो पसंद है कि वड़े थोड़े बड़े डालने हैं तो वैसी वड़ी बना सकते हैं आप। और ये देखिए ये कच्ची वड़ी जो मैंने इसमें डाली थी अच्छे से हो चुकी है। अभी वो तेल वाली भी हमने जो फ्राई करने के लिए रखी थी ना, वो भी मैं इसमें डालूँगी। तो थोड़े से मैं रखूँगी ऐसे कोरे खाने के लिए, क्योंकि मुझे भी अच्छे लगते हैं और बेटे को भी बहुत पसंद है। तो ये देखिए अच्छे से ये वड़ी हमारी बन चुकी है और मैं थोड़े से इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हम जो कच्ची वड़ी इसमें डाले हैं ना, वो पहले ही अच्छे से पक चुकी है और कढ़ी थोड़ी गाढ़ी भी हो चुकी है। तो आपको अगर पतली कढ़ी चाहिए तो आप उसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं, लेकिन गर्म पानी ही डालिएगा इसमें, नहीं तो इसका स्वाद चला जाएगा अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो। और ये मैंने थोड़ी सी फ्राई की हुई वड़ी भी मैंने इसमें डाल दी है तेल में जो फ्राई की थी वो। तो ये हमारी कढ़ी बन के रेडी है। मैं इसे सर्व कर रही हूँ अभी प्लेट में, लेकिन आगे मैं इसे सर्व करूँगी चावल के साथ। मुझे चावल और रोटी दोनों के साथ ये कढ़ी बहुत पसंद है। तो थोड़ा सा हरा धनिया मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। तो आप ये कढ़ी कब बना रहे हैं ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि ये कढ़ी बहुत बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड। हम तो बहुत तरह की, की कढ़ी बनाते हैं, जैसे बूंदी की है, फिर भजिए की है, बेसन के, लेकिन ये कढ़ी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सच बोलती हूँ, आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि हाँ ये कढ़ी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। तो ये मेहनत मेरी आपको कैसी लगी, ये कढ़ी की रेसिपी कैसी लगी है, अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए मैं इसे चावल के साथ सर्व कर रही हूँ। मुझे चावल और रोटी दोनों के साथ ये कढ़ी बहुत पसंद आती है और मैं इसे बार-बार बनाती हूँ। तो कल फिर आती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।